दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले Nothing Phone 1 के ऐसे फाइव रीजंस के बारे में बात करेंगे जिसके लिए हम लोगों को इस फोन को लेना भी चाहिए या नहीं, इन सब चीज़ों के लिए आंसर मिलने वाला है। और ये फोन ना जब से लॉन्च हुआ तब से लेके अभी तक जो भी पांच प्रॉब्लम्स है जो अभी तक फिक्स ही नहीं हुई है, बाया सॉफ्टवेयर अपडेट्स के थ्रू भी फिक्स नहीं हुई है। मुझे कहीं ना कहीं लगता है हार्डवेयर इशू भी हो सकता है, बट इन सब चीज़ों को लेकर हम लोग बात करने वाले हैं। और इससे ये भी होने वाला है कि आपको फैसला करने में आसानी होगी, आपको ये फ़ोन लेना भी चाहिए या नहीं। चलिए एक काम करते हैं, बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, Dark Lykan Tech में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत ही ज़्यादा ऑसम एंड फैंटास्टिक होंगे। आज हम लोग फिर से आगे एक नई वीडियो के साथ और तो साथ ही साथ में आए हम लोग अपने न्यू सेटअप के साथ। तो कैसा लग रहा है आप लोगों को, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आप लोगों को सेटअप कैसा लगा। और फिलहाल आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस फोन के सबसे पहले रीजन के बारे में, वो है इसकी फोन की पीक ब्राइटनेस। इस फोन की जो कंपनी क्लेम करती है ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस क्लेम करती है, H D R peak brightness. और जो नॉर्मल आपका रेशियो बन के आता है पीक ब्राइटनेस में, जो ऑन पेपर की बात कर रहे हैं, आप जो आप पेपर के बाहर छोड़िए, रियल लाइफ में देखिए तो जो आपकी पीक ब्राइटनेस मिलती है वो 700 निट्स तक ही मिलती है आपको। मतलब 500 निट्स पे कैप लगा रखा है वाया सॉफ्टवेयर, उन्होंने लॉक कर रखा है जिसको वो आप अचीव नहीं कर सकते। मगर ये डिस्प्ले जो आप कंपनी ओलेड पैनल इसके अंदर जो आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है। कार्ल पे का कहना यह भी है कि Nothing Phone 1 में पीक ब्राइटनेस से रिलेटेड अगर आप कस्टमर्स को कुछ प्रॉब्लम आती है तो कस्टमर्स के फीडबैक मिलने के बाद इस जो कैप लगा रखी है उन्होंने सेवन हंड्रेड निट्स पे, उसको अनलॉक करके ट्वेल्व हंड्रेड निट्स तक जाने लगेगी। जब डायरेक्ट सनलाइट में जाते हैं ना, हार्ड सनलाइट आ रही होती है, मतलब आप मान लीजिए समथिंग आपको नॉर्मली बता देता हूँ, डिस्प्ले कभी भी यूज़ करोगे ना डायरेक्ट सनलाइट में तो आपका फ़ोन का डिस्प्ले ना एकदम यूजलेस हो जाता है। मतलब ऐसा लगता है बड़ा चीप टाइप का फ़ोन चला रहे हैं, फ़ोन का फील नहीं आता कि मतलब इतना एक्सपेंसिव फ़ोन चला रहे हैं, थर्टी थाउजेंड से एबव का या अंडर थर्टी थाउजेंड भी, भी आ रहा है तो पैसे भी कम नहीं है, तो डिस्प्ले पीक ब्राइटनेस वहाँ कम होती है। और जब आप ऑटो ब्राइटनेस सेट करते हो तब ये वेरी करता है फाइव हंड्रेड से लेके सिक्स हंड्रेड निट्स तक। जो H D R peak brightness है वो सेवन हंड्रेड निट्स तक जाती है। जो नॉर्मल ब्राइटनेस रहती है ना वो आपकी एवरेज रहती है फाइव हंड्रेड के पास और सिक्स हंड्रेड के पास ऐसा। और जब आप ऑटो ब्राइटनेस ऑफ कर देते हो उसके बाद आप पीक ब्राइटनेस लगाते हो ना, फाइव हंड्रेड निट्स तक ही रहता है। दैट्स वाई ये बहुत ज़्यादा ही कम फील होता है। तो ये सबसे बड़ा मुझे फ्लॉ लगा है। मुझे कहीं ना कहीं लगता है कंपनी अपडेट के थ्रू इसको इंप्रूव करना चाहिए। और कंपनी का एक्सक्यूज़ ये है कि उन्होंने इसलिए ये कर रखा है फ़ोन के हीटिंग इशू और फ़ोन थोड़ा स्टेबल रहे और बैटरी बैकअप भी थोड़ा अच्छा रहे, इसकी वजह से सब कुछ बैलेंस होकर चले और फ़ोन हीटिंग वगैरह भी ना करे, ये सब उनका कहना है। फिलहाल जब इतना फ़ोन में हार्डवेयर पोटेंशियल है, दूसरे फ़ोन्स भी हैं मार्केट में जो इतना पोटेंशियल दे रहे हैं, तो आपको इसमें कैप लगाने की ज़रूरत क्या है? आप इतना टाइम हो चुका है, फ़ोन स्टेबल हो गया है, तो आपको इसको भी रिजॉल्व कर देना चाहिए था। तो ये पहली प्रॉब्लम थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हमारे सेकंड रीजन के बारे में जिस वजह से आपको Nothing Phone नहीं लेना चाहिए, वो है इसका कैमरा। कैमरा देखिए, फोटो लेते हैं ना तो बहुत ज़्यादा अच्छी फोटो लेता है। मतलब आप कंपैरिजन करेंगे गूगल पिक्सल सिक्स ए को अगर दस नंबर देंगे, मैं एक रेशियो बता रहा हूँ एस्टिमेटेड करने के लिए, आप उसको दस नंबर देंगे तो इसको आप मान लीजिए एट पॉइंट फाइव तो देंगे ही देंगे। इतना फोटो में पोटेंशियल है, फोटोज़ तो बहुत अच्छी लेता है, एच डी आर फोटो बैलेंस वगैरह, मतलब पोस्ट प्रोडक्शन का फोटोज़ को बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज करके दिखा देता है। प्रेजेंटेशन बहुत बढ़िया है, मतलब डिस्प्ले भी बहुत ज़्यादा कलर वगैरह एक्यूरेट दिखाता है, नियर टू नेचुरल वाली फोटोज़ लेता है, बहुत सब बढ़िया है। बट मुझे कहीं ना कहीं फ्लॉ जो लगता है, मुझे ये लगता है जब इसका वीडियो शूट करते हैं, इसका माइक बड़ा एवरेज मुझे फील होता है, एवरेज ही बोलूँगा मैं, अपर एवरेज भी नहीं बोलूँगा। और जब इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं फोर के थर्टी एफ पे ये शूट करता है, तब इसके फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह होते हैं जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो आप इस चीज़ को रिलेट कर पाएंगे, आपके लिए कितना ज़्यादा मैटर करता है ये। और जब ten eighty sixty F P S पर रिकॉर्ड करते हैं तब भी ऐसा ही होता है, बट स्मूथ चलता है। जब आप फोर के थर्टी एफ पी एस पर जब रिकॉर्ड करते हो तब तब ना आपको ये फील होता है थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह हो रहे हैं यार, ये कॉम्प्रोमाइज़ आप नहीं करना चाहोगे। कहीं ना कहीं इसका प्रोसेसर का बहुत बड़ा रोल होता है इस चीज़ को पोटेंशियल दिखाने में, बट अभी ऐसा कुछ बात नहीं। अभी कैमरे की बात करें तो कैमरे की बात करते हैं। जब आते हैं टेन एट्टी सिक्सटी एफ पी एस से रिकॉर्ड करते हैं तब बड़ा स्मूथ काम करता है, सब कुछ बढ़िया काम करता है। बस माइक मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि वीडियो के हिसाब से सही नहीं लगता, मगर आप ब्लॉगिंग वगैरह के लिए ले रहे हो और बजट के हिसाब से देख रहे हो, आपको फ़ोन ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का अगर मिल रहा है तो, तो ठीक है, सब कुछ सही है ऑन एन एवरेज। बट मुझे कहीं ना कहीं लगता है तो वीडियो क्वालिटी मुझे लगता है कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करिए। अगर वीडियो से आपका कोई लेना देना नहीं है, फोटोज़ के लिए आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं, अगर मेन प्रायोरिटी आपकी फ़ोटो ही लेना है तो ये फ़ोन बेस्ट है, आपको फोटो के हिसाब से सही है, बस कैमरा के हिसाब से मुझे वीडियो के हिसाब से मुझे उतना ज़्यादा सुटेबल नहीं लगा, दैट्स वाई मैं बोल रहा हूँ। अब दोस्तों आ जाते हैं हमारे थर्ड रीजन के बारे में। थर्ड रीजन ये है कि इसमें जो प्रोसेसर आता है Nothing Phone 1 के अंदर Snapdragon seven seven eight G plus. देखिए कंपनी जितना उसका पोटेंशियल उससे ज़्यादा ऑप्टिमाइज करके दे रही है, बिल्कुल फ्लैगशिप लेवल का एक्सपीरियंस दे रही है। अगर डे टू डे लाइफ में अगर आप यूज़ करते हो उस प्रोसेसर को तो मतलब आपको ये फील नहीं होगा कि आप मतलब सस्ता मद्दा फ़ोन चला रहे हो। सस्ता मद्दा तो वैसे भी नहीं है यार, मतलब एक्सपेंसिव साइड पे जाता है, मतलब थर्टी थाउजेंड के पास नियर जाता है। तो आप ये समझ सकते हो, आपको फील नहीं आता कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे। जब आप हार्ड टास्क करते हो, लाइक आप क्रिएटिव काम कर रहे हो, आप वी एन ऐप चला रहे हो, एडिटिंग कर रहे हो, ब्लॉग वगैरह एडिट कर रहे हो, काइन मास्टर यूज कर रहे हो, या लाइक आप गेमिंग भी कर रहे हो, तो गेमिंग में भी आपको कहीं ना कहीं नियर बाई लगे। ग्राफिक्स इसके थोड़े वीक हैं और प्रोसेसर अपना उतना पोटेंशियल नहीं दे पा रहा जितना देना चाहिए। मुझे फील पर्सनली होता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आप लोगों को क्या लगता है आप कमेंट सेक्शन बताइए। वैसे मेरे हिसाब से जो भी आप फ़ोन परचेज करते हो तो वो सबसे बेस्ट फ़ोन होता है, वर्ल्ड का सबसे बेस्ट फ़ोन होता है अगर आप अपने पैसों से उस चीज़ को परचेज करते हो, भले ही उसमें सौ प्रॉब्लम्स हो उसके बाद नहीं, बट वो आपकी है तो वो बेस्ट है। तो ये हर किसी का अपना अपना माइंड सेट होता है, तो वो मेरा भी है। बट मैं जनरली अभी तक इससे पहले मैं दो से तीन बार Nothing Phone 1 ले चुका हूँ। तीन बार कैसा, फर्स्ट टाइम मैंने जब नया नया लॉन्च हुआ तब मैंने two fifty six G B variant लिया था, उसमें कुछ हार्डवेयर इशू था, दैट्स वाई मैंने उसको रिटर्न करके रिप्लेसमेंट मंगाया। उसको फिर मैंने यूज़ किया, उसको लॉन्ग टर्म तक मतलब सिक्स टू सेवन मंथ तक मैंने यूज़ किया, फिर उसको रीसेल करके मैंने White Edition भी लिया। तो मुझे कहीं ना कहीं phone day to day life use में तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, दैट्स वाई मैंने दोबारा परचेज किया। एंड्रॉइड थर्टीन के बाद तो एकदम फ्लॉलेस वर्क करने लगा। तो ये सब चीज़ें भी देखते हैं, मैं इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, मैंने फ़ोन परचेस किया, कोई पेड रिव्यू नहीं कर रहा हूँ, तो मैं जेन्युइन बात बता रहा हूँ आप लोगों को। तो मुझे कहीं ना कहीं ये फील होता है प्रोसेसर इसका कहीं ना कहीं बहुत ढंग से वीक है, मतलब ढंग से वीक, लाइक कोई बी जी एम आई वगैरह खेलते हो, स्मूथ प्लस एक्सट्रीम खेलते हो, सिक्सटी एफ पी एस पे सेट करके खेलते हो, तो कहीं फिफ्टी फाइव से लेके सिक्सटी के बीच में ये वेरी करता है, कहीं ना कहीं फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह होते हैं, ऐसा तो फील मुझे होता है। बिल्कुल स्मूथ वर्क नहीं करता है। जायरो वगैरह भी एवरेज है, मतलब एकदम हाई एंड नहीं है, सब कुछ बढ़िया है, बस ये चीज़ मुझे कहीं ना कहीं फील होती है। और जब मैं एडिटिंग वगैरह करता हूँ तो इसमें थोड़ा प्रॉब्लम फेस करता हूँ मैं, जब फोर के वीडियो अगर इसमें डाल के एडिटिंग करना चाहता हूँ, क्योंकि इसका खुद का potential four K sixty F P S record नहीं करता। लाइक मैंने आईफोन थर्टीन से शूट किया हुआ वीडियो इसमें डाल के कुछ प्रोडक्शन वाला काम करता हूँ तो ये प्रॉक्सी बना के देन क्रिएट करके करता है, तो कहीं ना कहीं प्रोसेसर कैपेबल होगा तभी उतना हार्ड वर्क कर पाएगा, तो ये मुझे लगता है। तो ये चीज़ है, अगर थर्टी थाउजेंड से एवव ये फोन पड़ता है, थर्टी थाउजेंड या ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का आपको पड़ रहा है, तो मैं सजेशन ये दूंगा कि twenty six thousand eight GB one twenty eight GB वाला वेरिएंट और ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का अगर मिल रहा है तो मेरे हिसाब से वो बेस्ट पिक होगा, वैल्यू फॉर मनी फोन होगा अगर आप महंगा फोन ना परचेज करें तो। तो वो सब चीजें आपके ऊपर डिपेंड करती है, मैंने बता दिया जो थर्ड रीजन था। प्रोसेसर फ्लैगशिप लेवल पे होगा तो अच्छा है, सबसे बड़ी चीज। अब जो Nothing Phone 2 आने वाला है मार्केट में, तो उसके बारे में तो बहुत तगड़ी हाइप होने वाली है और डेफिनेटली मैं उस फोन को लेने वाला हूँ। और रीजन यही है मेरा कहीं ना कहीं प्रोसेसर की जो इसमें कमी है Nothing Phone 1 में, परफॉर्मेंस से लेकर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो इसकी परफॉर्मेंस अब, अब ऑप्टिमाइज होके इसका ग्राफिक पावर सब कुछ बढ़ जाएगा, प्रोसेसिंग पावर भी बढ़ जाएगी, तो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। तो पोस्ट प्रोडक्शन भी मतलब मेरा भी अच्छा हो जाएगा वीडियो वगैरह को लेकर, कंटेंट क्रिएटर के हिसाब से बता रहा हूँ। तो दोस्तों अब आ जाते हैं हमारे फोर्थ रीजन जो कि है इसका बैटरी बैकअप। तो बैटरी बैकअप तो ठीक है overall, but battery drain issues में थोड़ा ज्यादा हो रहा है। बैटरी बैकअप तो ठीक है अपनी जगह पे, मतलब आप ये मान लीजिए बैटरी बैकअप मैं इसलिए बता रहा हूँ कि सेवन आवर्स तक का बैटरी बैकअप बहुत अच्छा दे देता है एवरेज यूज में। हार्डकोर गेमिंग वगैरह कर रहे हो आप, नॉर्मल टास्क हैवी टास्क वगैरह कर रहे हो तो फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप दे देता है। Four thousand five hundred M H की बैटरी इसके अंदर और थर्टी थ्री वॉट तक की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। मैं इसके लिए ऑफिशियली चार्जर मैं यूज नहीं करता हूँ, मैं यूज करता हूँ एप्पल का ट्वेंटी वॉट का अडेप्टर, तो वो सब चीजें अलग है। मगर इसमें ये प्रॉब्लम मैंने काफी टाइम से फेस कर रहा था, बट मैंने इतना नोटिस नहीं करता था। बट फिलहाल मैंने नोटिस किया यस्टरडे जब मैं इस फोन को यूज कर रहा था, मैंने अपने बेड पर रख दिया इस फोन को सिक्सटीन परसेंट पर बैटरी, और बैटरी सेविंग मोड लगा हुआ था। फोर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी सेवन मिनट के टाइम पर मैंने इस फोन को पिक किया। देन मैंने नोटिस किया कि इस फोन का बैटरी ड्रेन हो चुका है, मतलब अप्रॉक्स आप सिक्सटीन से लेकर सेवन परसेंट पर आ गया। तो ये थोड़ा सा मेजर मुझे इशू फील हुआ, मुझे भी लगा ये कुछ ज्यादा हो रहा है, मैं इसको रियलाइज नहीं कर रहा था। पर जब यूज करते हो ना तब इतना फील नहीं होता, जब आप स्टैंड बाई टाइम में ये फोन रखा होता तब ड्रेन होता है। और ये काफी लोगों की कंप्लेन है, आप लोग कंप्लेन कर रहे हो, काफी सब्सक्राइबर है जो उस चीज को परेशान हो रहे हैं इस चीज को लेकर थोड़ा सा, क्योंकि अगर इतना पैसा कोई इन्वेस्ट करता है, अगर किसी का फर्स्ट फोन है ना थर्टी थाउजेंड अगर कोई इन्वेस्ट कर रहा है तो उसके लिए यार छोटी से छोटी प्रॉब्लम भी उसको इशू क्रिएट कर देती है, उसका माइंड को ना ला देती है, मतलब पीस ऑफ माइंड नहीं रहता है कि आपने एक परफेक्ट प्रोडक्ट परचेज किया है, तो वो चीज एक पॉइंट क्रिएट कर देती है, एक पॉइंट करा देती है तो खुद के दिमाग में, तो वो चीज भी मैटर करती है। तो ये सब चीजें भी आप ध्यान दीजिएगा। बैटरी तो है, बट गाइस मैं एक बात बताऊं, अगर कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करने आओ कि मेरा फोन सबसे ज्यादा परफेक्ट है, तो फिलहाल जैसे मैंने बोला है, अगर आप फोन परचेज करते हो तो दुनिया में सबसे बेस्ट फोन आपका ही है, भले उसमें एक कैमरे का लेंस फूट गया उसके बाद भी आपका फोन सबसे बेस्ट होता है, समझ रहे हैं। तो कवर बैक पैनल टूटा हुआ हो, मैं नहीं, आपका फोन सबसे ज्यादा दुनिया में सबसे फाड़ू दिखता है, वो वाली फीलिंग आती है। तो वो मैं, मैं रिलेट कर सकता हूँ क्योंकि मैं भी एक ह्यूमन हूँ तो आप भी एक ह्यूमन हो, तो वो चीज अलग है। बट फिलहाल जो प्रॉब्लम है, जो फैक्ट है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों बात कर लेते हैं हमारे फिफ्थ रीजन के बारे में, वो है इस फोन के साथ चार्जर नहीं आता है। सो तो बहुत बुरा लगता है सोच के, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड या ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का आपने इस फोन को परचेज किया तो, और फ्लिपकार्ट पे जिस फोन का जो चार्जर का प्राइस है वो वेरी करता है। और इस पे मुझे फ्लिपकार्ट पर थोड़ा सा कंप्लेन है, और ये मेरा पर्सनली है बोलना, क्योंकि यार ये प्राइस को बहुत फ्लक्चुएट करता है, बहुत ज्यादा अपने मोनोपोली टाइप का चला रहा है। कभी आईफोन के रेट को कभी ऊपर नीचे करता है। जब आप फोर्टी नाइन थाउजेंड का ये बेच रहा था, उससे पहले जब पहले सेल में लिया था मैंने दो आईफोन लिए, तब भी मेरे साथ ये इशू हुआ था। बट फिलहाल मैं चार्जर के बारे में बात करता हूँ। चार्जर का जो ऑफिशियल प्राइस है, एमआरपी जो आती है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज का चार्जर है। और जब जो ये फोन लॉन्च हुआ था तब ये फोन के साथ जब मैं परचेज करता तो ये मुझे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का पड़ता है। चलिए ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ये चार्जर आप दे रहे हो, मगर three thousand five hundred rupees up करके और बेच रहे हो, मतलब थ्री थाउजेंड का आप चार्जर दे रहे हो, वो भी फोर्टी फाइव वॉट का। और इसमें एक प्रॉब्लम और है, अभी आप प्राइस बढ़ा रहे हो वो तो अलग चीज़ है, आप एरिया पिन कोड के हिसाब से और डिलीवरी करते हो। ये कंप्लेन ना मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम मैं फेस कर रहा हूँ। इवन मैंने भी ये फेस किया तो मैंने नोटिस करा, मैं वो आप लोगों को बता रहा हूँ। ट्वेंटी सिक्स से लेकर ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का अगर फोन आप परचेस करते भी हो तो आपको ना चार्जर ये लोग साथ में देते तो है नहीं, फिर आपको सेपरेटली अलग से आपको चार्जर परचेज भी करना है तो वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अप्रॉक्स पड़ता है, काफी एक्सपेंसिव हो जाता है, वो कभी कभी तो थ्री थाउजेंड तक पहुंच जाता है। तो ये भी चीज़ आप देखिएगा, अगर आप लोगों को कोई अल्टरनेट ऑप्शन मिलता है मार्केट में तो आप लोग परचेज कीजिएगा, तो चीप और बढ़िया हो, पीडी चार्जर सपोर्ट करता है, तो हिसाब से सर्च करके आप लोग परचेज कर सकते हो। दोस्तों बात करते हैं बोनस टिप के बारे में। तो बोनस टिप मैं आप लोगों के लिए ये देना चाहूंगा कि जब भी कोई नई मार्केट में कंपनी लॉन्च होती है तो उसके मार्केट में जब वो स्टैब्लिश होना चाहती है ना तो वो अपने Service सेंटर्स को बहुत ज़्यादा अच्छा करती है, अपने प्रोडक्ट को बहुत ज़्यादा अच्छा करती है, जब उसका फंड अच्छा होता है सब कुछ बढ़िया तरीके से करना चाहती है, बट कहीं ना कहीं ना वो फर्स्ट प्रोडक्ट पे उतना ज़्यादा परफेक्शन लाना चाहते हैं बट वो नहीं ला पाते हैं कहीं ना कहीं। तो और सबसे बड़ी चीज़ है ना, Service सेंटर्स कैसे हैं, कैसा ऑपरेट कर रहे हैं, सब चीज़ डिपेंड करती है। अगर कोई हार्ड एंड मनी इन्वेस्ट करना चाहेगा, लाइक आप फर्स्ट फोन अपना लेने जा रहे हो, आपके घर वालों ने बजट दिया ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी थाउजेंड तक का आप ले सकते हो, तो आप कहीं ना कहीं ना दो से तीन साल तक उस फोन को परसुइंग करेंगे, आपको लेके चलने के यूज करने के लिए सोचेंगे लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो ये चीज कहीं ना कहीं आपका दिमाग में पॉइंट कर देती है, ये सब चीजें बहुत फोकस करता है इंसान। बट क्या हो सकता है, आप इसका सेकंड जनरेशन लॉन्च होने वाला है, Nothing Phone 2 आने वाला मार्केट में, अगर उसका प्राइस फोर्टी थाउजेंड से थोड़ा सा एबव है और आपका बजट थोड़ा एक्सीड कर सकता है तो मैं डेफिनेटली आपसे बोलूंगा Nothing Phone 2 पे जाइएगा। दो से तीन महीने की बात है, इससे ज्यादा नहीं लगेगा। जुलाई अगस्त में ये फोन लॉन्च होगा, कंफर्म है। एट जन प्लस प्रोसेसर के साथ आ रहा है, ये प्रोसेसर एकदम हार्ड है, मतलब मैं तो ऑब्सेस्ड हूँ यार इस फोन को लेने के लिए, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, तो मैं तो ये प्रोसेसर जाने वाला हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टेबल है। जैसे प्रीवियस टाइम में स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी प्रोसेसर आया था जो ऑलमोस्ट आपका सारा जो मिड रेंज के जो फ्लैगशिप फोन्स थे उनमें सब में दे रहा था, आईको वीवो ये सब चीज़ यूज़ कर रहे थे गेमिंग के लिए, तो बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रहा था। उसी टाइप का ये भी है, बहुत ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि इससे दो साल पहले Snapdragon triple eight, Snapdragon eight gen one, ये दोनों के दोनों अनस्टेबल थे, बैटरी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते थे, आर्किटेक्चर वगैरह बिल्कुल वाहियात था। अब अब उन्होंने अपने आप को स्विच किया और इंप्रूव किया है, तो दैट्स उस फोन को डेफिनेटली हम लोग परचेस करने वाले हैं और देखते हैं उस फोन को कैसे फीचर्स हैं और देखते हैं दम हुई फाइनेंशियली अगर ठीक ठाक हुआ, सही मिडिल क्लास फैमिली से बंदा हूँ, रख पाया तो रखेंगे, नहीं तो कोई बात ही नहीं। ओवरऑल नई कंपनी है, आप लोगों को ट्रस्ट करना ना करना आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, आपका पैसा, आपके फैसले, आपके रीजंस। दोस्तों ओवरऑल जो भी प्रॉब्लम्स थी Nothing Phone 1 में, जो फाइव रीजंस थे, जो प्लस वन रीजन मैंने बताया, वो सब आप लोगों के लिए अच्छे के लिए बताया। अगर आप लोगों को रिलेट कर पा रहे हो तो अच्छी बात है, और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग सपोर्ट करने के लिए एक वीडियो पर लाइक कर सकते हो, और ज़्यादा ही पसंद आया आप लोग कुछ मेरी बात से रिलेट नहीं कर पा रहे हो या फिर कोई प्रॉब्लम है, आपको लगता है मेरी बात से सहमत नहीं हो, तो आप कमेंट सेक्शन में बात कर सकते हो, जरूर बात करेंगे, वार्तालाप थोड़ा सा हो जाएगा, थोड़ा अच्छा भी लगेगा। तो दोस्तों बस लास्ट में इतना बोलेंगे, do not forget to like, subscribe, comment and share. Next video तक के लिए बाय बाय।